Hello students, welcome back. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं hyperconjugation कॉन्सेप्ट की। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट में थोड़ा बहुत भी हिचकिचाहट है, नहीं समझ आता बहुत ढंग से, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट होती हुई दिखाऊंगी और आपको झट से समझ आएगा कि एक्चुअली हो क्या रहा है hyperconjugation में। सिर्फ हो क्या रहा है यही नहीं पता चलेगा, इसके एग्जाम्पल्स किस प्रकार से सॉल्व करने हैं, कहाँ कहाँ hyperconjugation लगता है और कहाँ बिल्कुल नहीं लगाना, तो वो सारी चीज़ें, साथ ही में स्टेबिलिटी ऑर्डर, सभी का किस किस का स्टेबिलिटी ऑर्डर ये डिटरमाइन करता है और कौन सा ज़्यादा स्टेबल है, कौन सा कम स्टेबल है, वो सारी चीज़ें इन दिस शॉर्ट वीडियो में आपको सब कुछ hyperconjugation के बारे में बताने वाली हूँ। ठीक है, सो लेट अस स्टार्ट। सबसे पहले ये जो कॉन्सेप्ट है hyperconjugation का, ये केवल तीन प्रकार के मॉलिक्यूल्स पे लगता है। पहला है आपका अगर कोई कार्बोकैटायन है वहाँ पे, दूसरा है अगर कोई फ्री रेडिकल है वहाँ पे, तीसरा है अगर कोई एल्कीन मॉलिक्यूल है। ध्यान रखना, इन तीनों के अलावा किसी और पे hyperconjugation लगाना ही नहीं है। ठीक है, अभी क्योंकि मैं आपको एक चीज बोलने वाली हूँ, मैं आपको बोलने वाली हूँ कि कार्बोकैटायन में आपका कार्बन है sp2 hybridized, right, and similarly alkene में भी आपका कार्बन है sp2 hybridized, राइट। बट यहाँ पे sp2 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन में क्या होता है, उसकी एक और प्रॉपर्टी समझो, sp2 मतलब यहाँ पे केवल दो p ऑर्बिटल्स यूज हो रहे हैं, होते हमारे पास तीन है। इसके, इसका मतलब sp2 में क्या होता है, आपके पास एक वेकेंट p ऑर्बिटल होता है, होता है। सिमिलरली इसके पास भी क्या होगा, एक खाली p ऑर्बिटल होगा, बहुत जरूरी बात है। बट यहाँ फ्री रेडिकल को देखो, फ्री रेडिकल की तीन बॉन्ड्स तो यहाँ बन रही हैं, बट जो इसका p ऑर्बिटल है उसके पास एक क्या है, एक इकलौता इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। तो यहाँ पे ये भी नहीं बोल सकते कि सारे कार्बन्स आपके sp2 हाइब्रिडाइज्ड होंगे अगर, तो वहीं पे hyperconjugation लगेगा, राइट। तो hyperconjugation लगता है केवल और केवल कार्बोकैटायन, फ्री रेडिकल और एल्कीन में, केवल इतना ही देखना है। दूसरी चीज चलते हैं, दूसरा है कि इन तीनों में कैसे पता चलेगा कब hyperconjugation लगेगा। तो बच्चा स्टेप वन होता है ये आइडेंटिफाई करना है इनमें से कौन सा sp2 कार्बन है। अभी दिखाया, या तो फ्री रेडिकल होगा या sp2 कार्बन होगा, आइडेंटिफाई किया। उस कार्बन से डायरेक्टली, जैसे कि for example this is my carbocation, अगर इससे डायरेक्टली एक आपका sp3 कार्बन है, कौन सा sp3, उससे जितनी भी हाइड्रोजन लगी है उसके पास होनी चाहिए बच्चा एटलीस्ट वन अल्फा हाइड्रोजन, बहुत इंपॉर्टेंट। sp2 कार्बन के बाजू वाले डायरेक्टली जो अटैच कार्बन है उसके पास एक अल्फा हाइड्रोजन होनी चाहिए, तभी वहां पे hyperconjugation शो होती है। At least one sp3 hydrogen attach directly to the sp2 carbon, understood? ठीक है, अब यहाँ पे बॉन्डिंग कैसे होती है, किस प्रकार से वो स्टेबिलिटी प्रोवाइड करता है। hyperconjugation आपके कार्बोकटायन को, आपकी एल्कीन को, आपके फ्री रेडिकल को स्टेबल बनाता है। कैसे बनाता है? सबसे पहला स्टेप था आइडेंटिफाई करना है किस प्रकार का क-, कार्बन है, sp2 कार्बन है या फिर फ्री रेडिकल एल्कीन या फिर फ्री कार्बोकटायन में से एक कार्बन है, उसके बाजू में एक sp3 कार्बन जिसके पास एटलीस्ट वन हाइड्रोजन होनी चाहिए, तो वह hyperconjugation होगा। अब ये कैसे होता है बच्चा, यही चीज़ मैंने यहाँ पे आपको समझा रखी है कि यही वही चीज़ है। उसके बाद आगे क्या है, जितने ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन होगी जो उस कार्बोकटायन से, उस फ्री रेडिकल से, उस अल्कीन से अटैच है, उतनी ही ज़्यादा स्टेबल मॉलिक्यूल होगा। दिखा रहा है स्टेबिलिटी। दूसरी चीज़ है, इसी को हम नो बॉन्ड रेजोनेंस भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं, अभी डायग्राम के साथ समझाऊंगी। तीसरी चीज़ है बच्चा, यहाँ पे सिग्मा पी और पाई ऑर्बिटल का ओवरलैप होता है। मतलब ये वाली चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी जाती है कि यहाँ पे कौन से इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट होती है, तो यहाँ पे सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स प्लस पी या फिर पाई जो भी आप बोलते हो, उन इलेक्ट्रॉन के बीच में बॉन्डिंग होती है या उन इलेक्ट्रॉन्स की मूवमेंट होती है। मैम आप क्या बोल रहे हो, आप समझाइए। समझाते हैं इस डायग्राम से। यहाँ पे देखिए ये क्या है, आपके पास एक एल्कीन है, तो ये इसका मतलब दिस इज माय sp2 कार्बन, ठीक है, एल्कीन है। इसके बाजू में डायरेक्टली अटैच्ड है sp3 कार्बन, सभी को दिख रहा है। इससे क्या अटैच है, मेरी हाइड्रोजन। अब ये जो कार्बन और हाइड्रोजन की बॉन्ड है, this is a sigma bond, है कि नहीं? Single bond is always sigma. अब ये सिग्मा बॉन्ड ने क्या किया, अपना एक इलेक्ट्रॉन यहाँ दे दिया। क्या किया, अपने जो इलेक्ट्रॉन्स है दोनों के दोनों, एक नहीं दोनों का दोनों, दोनों के दोनों, ये एक इलेक्ट्रॉन ये दूसरा इलेक्ट्रॉन, दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन्स यहाँ दे दिए और क्या बनी, इस प्रकार से डबल बॉन्ड बना ली, बना ली और ये हाइड्रोजन आपका दूर चला गया। सिमिलरली ये दूसरे हाइड्रोजन के साथ भी हो सकता है। ये हाइड्रोजन भी क्या कर सकता है, अपने सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स इसके खाली पी ऑर्बिटल में डोनेट करता है। अभी मैंने सिखाया था जो आपका पी ऑर्बिटल है sp2 कार्बन में, यहाँ वापस से आइए, ये क्या है, इसके पास वेकेंट पी ऑर्बिटल है, वेकेंट पी ऑर्बिटल, तो यहाँ पे वो दोनों के दोनों इलेक्ट्रॉन्स डोनेट करता है और आपकी एक नई तरीके की बॉन्ड बन जाती है जिसको बोलते हैं नो बॉन्ड रेजोनेंस। या फिर यहाँ पे कौन से इलेक्ट्रॉन्स मूव कर रहे हैं, इसके सिग्मा, इसके सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स पाई इलेक्ट्रॉन्स डबल बॉन्ड में कन्वर्ट हो रहे हैं। तो हो रही है सिग्मा पी और पाई ओवरलैप हो रही है। यहाँ पे देखो बहुत अच्छे से समझ आ रहा है, ये इसका वेकेंट ऑर्बिटल है या फिर जो भी आप बोल सकते हो, this is the p orbital. यहाँ पे इसके इलेक्ट्रॉन्स गए और इस प्रकार से पाई बॉन्ड बन गई। अब इसको बहुत अच्छे से यहाँ से समझते हैं। ये है आपका molecule, this is where you show hyperconjugation. क्यों? ये कार्बोकैटायन है, इसका ये खाली पी ऑर्बिटल है ग्रीन कलर का, दिखाई दे रहा है वेकेंट। अब यहाँ पे ये sp3 कार्बन अटैच है जिससे तीन हाइड्रोजन अटैच दिखाई दे रही है, वन टू थ्री हाइड्रोजन। अभी हाइड्रोजन अपनी सिग्मा बॉन्ड तोड़ेगी और दो इलेक्ट्रॉन देखो जो इसके इसमें थे वो दोनों इलेक्ट्रॉन इसके पी ऑर्बिटल में चले गए, चले गए और डबल बॉन्ड बन गई। क्या बन गई? डबल बॉन्ड। ये सिंपल स्ट्रक्चर होता है आपका किसका? आपकी hyperconjugation का। ये कार्बन यहाँ पे sp3 है, हाइड्रोजन यहाँ 1s है, इस प्रकार से hyperconjugation दिखता है, राइट। आगे चलते हैं, एक और स्ट्रक्चर मैं आपको दिखाती हूँ। जैसे कि मैंने बोला बच्चा आपको, जैसे कि मैंने बोला आपको कि जितनी ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन्स होंगी उतने ही ज़्यादा हाइपर कॉन्जुगेटिंग स्ट्रक्चर्स बनेंगे। लुक एट ओवर हियर, ये मेरा क्या था? ये दिस इज माय कार्बोकैटायन। क्या सभी को दिखाई दे रहा है? अभी अभी अच्छे से दिख रहा है। ये कार्बोकैटायन दिख रहा है, ये वेकेंट खाली पी ऑर्बिटल है। ये कार्बन से तीन हाइड्रोजन अटैच्ड है, सिग्मा बॉन्ड से अटैच है। अब फॉर एग्जाम्पल एक बॉन्ड टूटती है तो इस प्रकार से डबल बॉन्ड बनता है, ठीक है। फिर सिमिलरली दूसरी हाइड्रोजन तोड़ी तो इस प्रकार से, और तीसरी हाइड्रोजन तोड़ी तो इस प्रकार से, राइट। जितनी हाइड्रोजन्स होंगी उतनी ही ज़्यादा हाइपर कॉन्जुगेटिंग स्ट्रक्चर्स बनेंगे। इस प्रकार से आपको बहुत अच्छे से दिख जाना चाहिए। दिखाई दे रहा है यहाँ पे डबल बॉन्ड बनी और यहाँ से तो हमने शुरू ही किया था, फिर से हम यहाँ पे आ गए, एक डबल बॉन्ड यहाँ बनी, फिर उसके बाद ये डबल बॉन्ड दूसरी हाइड्रोजन के बीच में बनी कार्बोकैटायन, और सिमिलरली ये तीसरे sp2 कार्बन के साथ तीसरी हाइड्रोजन के साथ डबल बॉन्ड बनी। जितनी अल्फा हाइड्रोजन्स उतनी ही ज्यादा double bonds. Understood everyone? Alpha hydrogen का कॉन्सेप्ट समझ आया कि जो हाइड्रोजन डायरेक्टली अटैच्ड है उसको बोलते हैं अल्फा हाइड्रोजन। जो डायरेक्टली आपके कार्बोकैटायन एल्कीन या फ्री रेडिकल से जो कार्बन है उससे जो हाइड्रोजन अटैच्ड है that is called your alpha hydrogens, right. मैंने आपको बता दिया। उसके बाद एक और चीज, अब यहाँ पे कुछ कुछ एग्जाम्पल्स हैं, यहाँ पे कौन से अल्फा हाइड्रोजन्स नहीं है वो पहचाननी आनी चाहिए। For example this is my carbocation, है ना। अब ये कार्बोकैटायन से जो ये हाइड्रोजन लगी है या फिर ये हाइड्रोजन लगी है, दोनों अल्फा हाइड्रोजन्स नहीं है, बट दिस जो कि अल्फा कार्बन से हाइड्रोजन्स लगी है, these are your alpha hydrogen. तो इसके पास तीन अल्फा हाइड्रोजन है। सिमिलरली इसके पास कितनी है, this is not alpha hydrogen, जो कार्बोकैटायन से डायरेक्टली कार्बन अटैच्ड है उनके पास कितनी हाइड्रोजन है वो, तो यहाँ पे है 6 अल्फा हाइड्रोजन, तो ये ज़्यादा हाइपर कॉन्जुगेटिंग स्ट्रक्चर्स बना रही, तो मोर स्टेबल। यहाँ पे देखो इसके पास कितनी हो गई, इसके पास 9 अल्फा हाइड्रोजन दिखाई दे रही है, दिस दिस दिस। तो फिर स्टेबिलिटी ऑर्डर अगर देखूंगी तो this is more stable than this, जितनी अल्फा हाइड्रोजन उतना ज़्यादा स्टेबल। और जब भी वापस से बता रही हूँ, एल्कीन्स, कार्बोकैटायंस, फ्री रेडिकल्स की स्टेबिलिटी देखते हैं तो हाइपर कॉन्जुगेटिंग स्ट्रक्चर्स से देखते हैं, राइट। सिमिलरली सभी का स्टेबिलिटी ऑर्डर यहाँ पे लिखा है मैंने कि आपका tertiary carbocation is more stable than secondary, then primary, then methyl, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा अल्फा हाइड्रोजन्स है तो उतनी ही ज़्यादा hyperconjugating structures. Similarly free radical का अगर हम लिखेंगे ऑर्डर तो उसमें भी क्या होगा, ये सबसे ज़्यादा tertiary free radical more stable, then secondary, then primary and then your methyl free radical. Understood everyone? Understood everyone? Yes. So आज की वीडियो में इतना ही and I will see you in the next video.